नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar media. दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे Sushant singh rajput केस में एनसीबी ने सिद्धार्थ पिठानी से दोस्तों एक बहुत बड़ा सच उगलवा लिया है। जी हां, आप सभी इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे सिद्धार्थ पिठानी ने कुछ ऐसे लोगों का नाम ले लिया है जिसके बाद तो दोस्तों मानो अब Sushant singh rajput का केस बेहद ही जल्द सॉल्व हो जाएगा। दोस्तों, आप सभी ये जानते होंगे कि सिद्धार्थ पिठानी की गिरफ्तारी Sushant singh rajput केस में अब तक की सबसे बड़ी गिरफ्तारी बताई जा रही है, क्योंकि सिद्धार्थ पिठानी को लगभग दो महीना हो चुका है जब से वो जेल में बंद है और सिद्धार्थ पिठानी ने अभी तक छूटने की लाख कोशिश की है, लेकिन वो अभी भी छूट नहीं पाया है। इससे एक बात तो साफ है कि एनसीबी सिद्धार्थ पिठानी को किसी भी हालात में छोड़ना नहीं चाहती है। एनसीबी बहुत अच्छे से समझती है कि अगर वो सिद्धार्थ पिठानी को छोड़ती है तो वो लोग बच जाएंगे जिनके नाम सिद्धार्थ पिठानी ले सकता है, जिनके ऊपर सिद्धार्थ पिठानी बहुत बड़ा खुलासा कर सकता है। तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे दोस्तों सिद्धार्थ पिठानी की परेशानी बढ़ी है और सिद्धार्थ पिठानी कुछ और लोगों के नाम ले सकता है और वो कौन से लोग हैं जिनकी गिरफ्तारी हो सकती है सिद्धार्थ पिठानी के उनका नाम लेने से। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इस लिस्ट में सबसे ऊपर हैं संदीप सिंह। जी हां, आपको बता दें संदीप सिंह वही है जो कि Sushant singh rajput केस में बेहद ही शातिर नजर आया है। ये दोस्तों सुशांत सिंह राजपूत से मिलता जुलता कम था, लेकिन अचानक से ही जब सुशांत सिंह राजपूत खत्म हुए तो ये बहुत ज़्यादा एक्टिव नजर आया था। अब बड़ा सवाल है कि क्या सिद्धार्थ पिठानी इसको जानता है, क्या सिद्धार्थ पिठानी का इससे कोई नाता है? हालांकि सिद्धार्थ पिठानी और संदीप सिंह की तो कोई फोटो वायरल नहीं हुई, लेकिन हमने देखा है संदीप सिंह की अंकिता लोखंडे के साथ कई फोटोज वायरल हुई थी। मैं आपको बता दूं, अगर सिद्धार्थ पिठानी संदीप सिंह के बारे में कुछ भी बताएगा तो निश्चित तौर पर एनसीबी इसको भी हिरासत में ले सकती है और इससे भी पूछताछ हो सकती है। और संदीप सिंह की स्थिति दोस्तों पहले से ही संदिग्ध रही है और बहुत सारे लोगों को इस संदीप सिंह पर शक है। इसके अलावा अगर हम बात करें दूसरे नंबर पर रिया चक्रवर्ती है। जी हां, आपको बता दें सिद्धार्थ पिठानी और रिया चक्रवर्ती एक दूसरे को बहुत अच्छे से जानते हैं। जितना Sushant singh rajput को ये दोनों अच्छे से जानते थे, उतना ये दोनों एक दूसरे को भी आपस में अच्छे से जानते हैं। और बीच में देखने को मिला था कि रिया चक्रवर्ती सिद्धार्थ पिठानी से मिलने के लिए उसके घर हैदराबाद गई और उसके कुछ दिन बाद ही सिद्धार्थ पिठानी की गिरफ्तारी भी हो गई थी। तो एक बात तो साफ है कि रिया चक्रवर्ती और सिद्धार्थ पिठानी एक दूसरे को अच्छे से तो जानते ही हैं, साथ ही साथ एक दूसरे के बारे में ये सारी बातें जानते हैं। और रिया चक्रवर्ती के ऊपर भी ड्रग्स केस का आरोप लगा था, रिया चक्रवर्ती को भी हिरासत में लिया गया था और सिद्धार्थ पिठानी को इस टाइम पर हिरासत में लिया गया है। अब दोस्तों सिद्धार्थ पिठानी अगर रिया चक्रवर्ती के बारे में कुछ बड़ा खुलासा करता है तो यकीन मानिए कि रिया चक्रवर्ती की भी गिरफ्तारी होगी और रिया चक्रवर्ती का बचना बेहद ही ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि रिया चक्रवर्ती के ऊपर भी कई तरह के आरोप लगे हैं और रिया चक्रवर्ती की भी उपस्थिति Sushant singh rajput केस में शुरू से ही संदिग्ध मानी जा रही है। तो दोस्तों ये दो लोग ऐसे हैं जिनका नाम अगर सिद्धार्थ पिठानी लेता है, फिर वो चाहे संदीप सिंह हो या फिर रिया चक्रवर्ती, दोनों की ही गिरफ्तारी हो सकती है। और एनसीबी की टीम साथ ही साथ तमाम पुलिस वाले भी इन पर नजरें गड़ाए रखे हुए हैं और जैसे ही ये कुछ भी उटपटांग हरकत करेंगे तो इनको तुरंत गिरफ्तार किया जाएगा और इनसे पूछताछ के लिए दोस्तों इनको हिरासत में लेकर के लंबे टाइम तक के लिए रखा जाएगा। अब देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि सिद्धार्थ पिठानी ने किनका नाम लिया है और कब तक इन लोगों के नाम लेगा। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।